स्टूडेंट है आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छी खबर अपडेट निकल कर आ रहा है कि 36 गड़ में पहली बार होस्टल वार्डन के बाइस सो पदो पर जो है आप लोगों के लिए सबसे बड़ी भरती निकल कर आया है इस वीडियो में आप सभी को मैं करेंगे और आप लोगों को बताना चाहता हूं कि मार्केट में बहुत ज्यादा बुक जो है अवाइलेबल होते हैं और आप दूसरे बुक से एक्जाम करेंगे और आप से हरे की शुड़न जो है ग्जाम की ताहरी करते हैं आपके जो पढ़ाई कर उस पर कोई डाउट नहीं है लेकिन जो पुस्तके जिन से आपके एक्जाम में एक भी क्वेस्टे नहीं पूछे जा रहा है उन से यदि आप एक्जाम की ताहरी करेंगे तो आपका सेलेक्शन नहीं हो पाएगा तो इसलिए आपको जो मैं बुक पुस्तके बताऊंगे यदि आप उन्हीं बुक से एक्जाम की तैयरी करेंगे तो आपका सेलेक्शन जो है जरूर हो पाएगा क्योंकि जो पुस्तके जिन से आपके एक्जामी क्वेस्टन आ रहा है आपको उन्हीं पुस् भरती परिक्षा के संबंद में जो है कम्प्रिटी जनकारी देने वाला हूं तो फ्लीस वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखना और आप लोगों के लिए जो है पहली बार हॉस्टल वार्डन के चात्रवा सधिक्षा के बाइस सब्सक्राइब कर आया है तो सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि है हॉस्टल वार्डन वादन के बाइस सफ़से निदी के बात करें तो कि बारवी आपका मादमी सिस्क्रमडर राइपूर बोर्ट से होना चाहिए और इसके साथ ही अपक एक वर्सका कंव्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए यदि आपन इंपोर्टेंट होता है वहीं हाश्टोल वाडन के बाश्टो पदो पर जो भरती निकलने वाला है उसमें आई यू सिमा के बात करें तो मिनिमम इसके लिए 21 वर्च एज लिमीट है अब आप इसे काफी स्टूडेंट सोच रहोंगे कि सर इसके लिए तो सेक्शन ही क्यों गय दिया जाता है और 20 के डिगरी वाली स्टूडेंट को तीन वर्च कछूट जो है बेनिफीट देखने को मिलता है चैन परक्रे सेलेक्शन प्रसुजर के अगर हम बात करें होस्टल वाडन में तो इसमें डायरेक्ट भरती होता है सीधी भरती होता है सिर्फ आपको एक्जाम प्रस्ट आपके एक अंके होंगे 1 by 4 आपको जो है निगेटिव मार्किंग माइनस मार्किंग देखने को मिलता है तो कौन-कौन से सब्जेक्ट से आपके एक्जाम में कोईस्ट पूछे जाएंगे पूरा हर एक टॉपिक वाइस बताऊंगा और उस सब्जेक्ट वाइस ब पूरे दिखाता हूं ताकि आप लोगों को सिलेबस के बारे में जो है कंप्लिटी जनकारी मिल से कि क्योंकि बिना सिलेबस की जनकारी के आप जो किसी भी गौर्मेंट जब वेकेंसे से जिवाप एम एक्जाम को क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे और आखरी में आपको बत दस प्रशन आएगा अंग्रेजी से भी आपके एक्जाम में दर्शंको का 10 पूछे जाते हैं समान्य ज्यान के बात करें तो समान्य ज्यान से आपके एक्जाम में जो है 20 अंको के 20 प्रशन पूछे जाते हैं समसाई की घटना क्रम यानिकी करेंट अफेर से भी आपके एक् पचास परश्ण जो है पूछे जाते हैं प्रत्यक परश्ण जो है आपके एक अंक्र होंगे वहीं कम्प्यूटर के सिलिबस की बात करें तो कम्प्यूटर से आपके एक्जाम में जो है पचास अंक्रों के पचास परश्ण पूछे जाते हैं तो कम्प्यूटर के पचास बरलाना अनिवार है यह नए रूल और रेगुलेशन जो है जारी हुआ है आप सभी के लिए वहीं कम्पूटर स्लेबस के बात करें आपको पुरा टॉपिक वाइस डिटेश वाइस वाथारहम तो कम्पूटर के सिलेबस में कम्पूटर के उप्योग कम्पूटर की समान्य ज जानकारी, ऑपरेटिंग सिस्टम की जानकारी, MS Office में आपका MS Word, MS Excel, MS PowerPoint, MS Access की जानकारी, इंटरनेट, email, search engine, web browser, shortcut case, full forms, इन सभी के जानकारी जो है कम्पूटर से आपके एक्जाम में क्वेस्टन पुछे जाते हैं तो कम्पूटर की तैयारी करने के लिए आपको परिक्षा मन्थान, कम्पूटर एक परिक्षा लेना है जिसे आपके एक्जाम में कम्पूटर से जो 50 संकु के क्वेस्टन पुछे जा रहे हैं उसमें से 50 में से 25 नंबर आपका अवस्य रुप से आ जाएगा हिंदी किस लेपस के बाद करें तो हिंदी से आपके एक्जाम में 10 संकु के 10 क्वेस्टन पुछे जाते हैं जिसमें आपका स्वर वेंजन, वर्तिनी, वचन, काल, शंग्या, सरवना, मिशेशन, क्रिया, प्रियोग, समाश, रचनायम प्रकार, संधी की जनकारी, उपसरग, इवंप्रत्य, तत्सम, तद्भव, देशज, परियावाची सब्द, विलोमार्थी, अनेगार्थी सब्द, मोहारे वलोकोफियां, यह सभी आपके हिंदी के लिए बहुत ज्यादे इंपोर्टेट होता है, तो हिंदी के एक्जाम्स की तैरी करने के लाब को जो है डिली आ अपरेशन, कंजेक्शन, प्रिकोजिसन, आर्टीकल, डिग्री, क्वेस्टन, टैग, वन वर्ड़, सबस्टिटूशन, सबड़िनेट, क्वाडिनेट, फिनिट वर्ब, नउन फिनिट वर्ब, प्रेसिस राइटिंग, यह सभी चीज़े आपके एक्जाम में में इम्पॉर समसाई की घटना करम current affairs के लिए विकास परकमासिक पत्रिकर लेना है इसके साथ ही आपको अरजुना का current affairs लेना है तो दोनों से आपको current affairs की preparation करना 36 गड़ की जनकारी के लिए आपको हारी राम पटेसर का competition academy का आपको 36 गड़ विसीष्ट अध्यन लेना है तो इस तरह से आपके 36 गड़ की exam की preparation जो है अच्छे से हो जाएगा तो इन सभी बुक को लिंक आपको description में में जाएगा जहां साथ पसानी से बुक को order कर सकते हैं purchase कर सकते हैं तो आई होग जितने भी जनकारी मैंने आप सभी को बताया सभी जनकारी आप लोगों को पसंद आए अगर मेरे द्वारा दीगे हुई सभी जनकारी आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब इसक्राइब कर लीजिए साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी आप लोगों को जनकारी सबसे पहले मिल सेगे तो प्लीज वीडियो को ज्यादा ज्यादा लोगों तक सेयर कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में